सब्भाईया वैनी दीदीदाई मैंनला जोहार जै मादंतेश्वरी जै मादंतेश्वरी जै मादंतेश्वरी जै चाथिस गड़ महतारी जै जोहार उपेश बगेल जी, शी चरणड़ास महत् जी, शी तामरजथ D Listen. और मिब्यों साहू जी प्रविस्वट इंदर जी यशोद में भर्मा जी हारोित्र भगेल जी निर्माल कोशोरे जी ग्रॉण बोरा जी मुقेश चंद्रकर्ड जी श्री प्रमोथ तिवारी जी श्रीज त्यौडर टाकर जी आप सब का और सभी पदाविकारी सभी कॉंग्रेस जनों का इस सभा में बहुत बहुत स्वागत आज बुखाल तो है लेकिन आप सब को देख के खुशी ही होती है क्योंकि आप खुश लगते हो दो दिन पहले मध्यप्रदेश गई थी वहां की जनता खुश नहीं लगती जब भी मैं 36 कड़ाती हूँ और संबोधित करती हूँ जनता को तो आप मुस्कुर आते हुए दिखते हैं इसका मतलब है कि यहां हालचाल ठीक है हैं कि नहीं अच्छे हैं खास तोर से मेरी बेहने देखिए खेरागड नागवंशी राजाओं की धर्ती है राजा विरेंद्र बहादूर सिंग जी और रानी पदमावती देवी जी की कर्म भूमी है आपको शायद मालूम होगा कि पदमावती जी और इंद्रा जी का बहुत करीबी रिष्टा था पदमावती जी इलाबाद में उन्होंने पढ़ाई की उसी समय इंद्रा जी से मिली थी जब वो छोटे-छोटे थे और तब से एक अच्छा उनका एक रिष्टा जुड़ा वो एक मित्रता का रिष्टा जुड़ा बाद में जब नहरू जी को पता चला कि पदमावती जी बहुत सेवा करती है समाज की और कई ऐसी चीज़े हैं जिन में उन्होंने समाज के लिए बड़े-बड़े कारिक किये हैं तो पंडित जी और रविशंकर शुकल जी ने उनको प्रेरिट किया कि राजनीती में आओ और राजनीती के जरिये जनता की खुब अच्छी तरह से तुम सेवा कर पाऊगी तो ये एक पुराना रिष्टा है खेरागड का हमारे परिवार के साथ इसी के तहट इंद्रा संगीत विश्व ध्याले का की स्थापना हुई और ये जो नाम इससे जुड़ा है इंद्रा का नाम ये पद्मावती जी ने अपनी बेटी को इंद्रा जी का नाम दिया और फिर विश्व ध्याले की जब स्थापना हुई तो इंद्रा जी आए उस विश्व ध्याले का उद्गाटन को करने के लिए तो एक लंबा रिष्टा है एक पुराना रिष्टा है बगेल जी ने कौंग्रिस की तरफ से उस रिष्टे को निभाने का काम किया बहुत समय से आपकी मांग थी कि खेरागड जिला बने आप से बगेल जी ने ये वादा किया उपचुनाओं के समय कि करेंगे और जैसे ही जैसे ही नतीजा आया उसके तीन दिन के भीतर खेरागड का नया जिला बन गया अब जिस से पहले कि मैं लंबा भाश